Hello everyone, very good evening and welcome back to our YouTube channel the Exam Cracker. NCERT class six geography का छठा चैप्टर पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप major landforms of the earth, इसके बारे में हम आज की इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में हम लोग पृथ्वी के प्रमुख और अलग अलग डिफरेंट लैंड फॉर्म्स यानी कि स्थल रूप के बारे में जानेंगे। फिर हम लोग जानेंगे कि ये बनते कैसे हैं और इसके यूज़ क्या क्या है। अब देखिए, अर्थ का जो सरफेस है वो हर जगह सेम तो है नहीं, इसकी काफ़ी सारी वेराइटीज़ हमें देखने को मिलती है। आप लोगों ने काफ़ी जगह ट्रैवल करते टाइम देखा होगा कि स्थलमंडल के कुछ भाग जो है वो ऊंचे हैं, कुछ नीचे हैं और कुछ समतल होते हैं। कभी-कभी हम लोग मिट्टी के कलर्स में भी अंतर पाते हैं। तो स्थल रूप जो है वो अनगिनत है, काफ़ी सारे हैं और ये मुख्य रूप से दो प्रकार से बनते हैं, आंतरिक प्रक्रिया यानी कि Internal_Process और बाह्य प्रक्रिया यानी कि External_Process. तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं आंतरिक प्रक्रिया के बारे में। तो स्थल रूप दो प्रक्रियाओं के परिणाम स्वरूप बनते हैं। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि मैदान जिस पे आप और हम खड़े हैं उनमें धीरे-धीरे गति होती रहती है। पृथ्वी के अंदर लगातार गति हो रही है। प्रथम या आंतरिक प्रक्रिया के कारण बहुत से स्थानों पर पृथ्वी की सतह कहीं ऊपर उठ जाती है तो कहीं धंस जाती है। तो यहाँ हमने आंतरिक प्रक्रिया के बारे में जाना। आगे बात कर लेते हैं। यहाँ पे हम देखेंगे बाह्य प्रक्रिया। तो दूसरी या बाह्य प्रक्रिया जो है वो स्थल के लगातार बनने एवं टूटने की प्रक्रिया है। पृथ्वी के सतह के टूटकर घिस जाने को अपरदन कहते हैं। अपरदन की क्रिया के द्वारा सतह नीची हो जाती है तथा निक्षेपण की प्रक्रिया के द्वारा इनका फिर से निर्माण हो जाता है। ये दो प्रक्रियाएं बहते हुए जल, वायु तथा बर्फ के द्वारा होती है। हम विभिन्न स्थल रूपों को उनकी ऊंचाई एवं ढाल के आधार पर पर्वतों, पठारों एवं मैदानों के रूप में वर्गीकृत कर सकते हैं। तो मूल रूप से स्थल रूप के जो तीन प्रकार बताए गए हैं वो है पर्वत, पठार और मैदान। तो चलिए इनके बारे में अब हम वन बाय वन बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पर्वतों के बारे में। तो पर्वत जो है वो पृथ्वी की सतह की प्राकृतिक ऊंचाई है। पर्वत का शिखर छोटा तथा आधार चौड़ा होता है, कुछ इस टाइप का शेप होता है और यह आसपास के क्षेत्रों से बहुत ऊंचा होता है। कुछ पहाड़ बादलों से भी ऊंचे होते हैं। जैसे जैसे आप ऊंचाई पर जाएंगे जलवायु ठंडी होती जाती है। कुछ पर्वतों पर हमेशा जमी रहने वाली बर्फ की नदियां होती हैं जिन्हें हम हिमानी कहते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना कि हिमानी किसको कहते हैं, तो इसको ध्यान में रखिएगा। फिर है कि यहाँ पे कुछ ऐसे पर्वत हैं जो समुद्र के भीतर हैं जिन्हें आप और हम नहीं देख सकते। कठोर जलवायु होने के कारण पर्वतीय क्षेत्रों में बहुत कम लोग निवास करते हैं क्योंकि वहाँ का धरातल खड़ी ढाल वाला होता है तथा कृषि योग्य भूमि की कमी होती है।
और वहाँ का जो मौसम होता है वो भी इंसानों के रहने के अनुकूल नहीं होता है, इसलिए वहाँ पे बहुत ही कम लोग निवास करते हैं। पर्वत एक रेखा क्रम में व्यवस्थित होते हैं जिसे हम पर्वत श्रृंखला कहते हैं, कुछ इस तरीके का। आगे देख लेते हैं, बहुत से पर्वतीय तंत्र समानांतर श्रृंखलाओं के क्रम में होते हैं जो सैकड़ों किलोमीटर में फैले होते हैं। हिमालय, आल्प्स तथा एंडीज क्रमशः एशिया, यूरोप तथा दक्षिण अमेरिका की पर्वत श्रृंखलाएं हैं। तो हिमालय एशिया में है, आल्प्स जो है वो यूरोप में है और एंडीज की बात करें तो ये दक्षिण अमेरिका में है। और यहाँ पे बात कर लेते हैं do you know की, तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि प्रशांत महासागर में स्थित मौनाकी पर्वत हवाई द्वीप सागर की सतह के नीचे स्थित है। इसकी ऊंचाई 10,205 मीटर एवरेस्ट शिखर से भी अधिक है। फिर आगे देख लेते हैं, पर्वतों के तीन प्रकार होते हैं, वलित पर्वत, भ्रंशोत्थ और ज्वालामुखी पर्वत। हिमालय तथा आल्प्स वालित पर्वत है जिनकी सतह उबड़ खाबड़ एवं शिखर शंक्वाकार है। शंकु के आकार का कोण आप लोगों ने पढ़ा होगा मैथ में। फिर भारत की आरावली श्रृंखला जो है वो विश्व की सबसे पुरानी वालित पर्वत श्रृंखला है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना, इसको अच्छे से ध्यान में रखिएगा कि भारत की आरावली पर्वत श्रृंखला जो है वो विश्व की सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रृंखला है। ये जानना भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आरावली है कहाँ, तो आरावली हमारे इंडिया में राजस्थान में पड़ता है, तो ध्यान में रखिएगा इसको भी। अपरदन की प्रक्रिया के कारण यह श्रृंखला धंस गई है। उत्तरी अमेरिका के अल्पेशियन तथा रूस के यूराल पर्वत गोलाकार दिखाई देते हैं एवं इनकी ऊंचाई कम है और ये बहुत पुराने वालित पर्वत हैं, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। फिर आगे बात कर लेते हैं, जब बहुत बड़ा भाग टूट जाता है तथा ऊर्ध्वाकार रूप से विस्थापित हो जाता है तब भ्रंशोत्थ पर्वतों का निर्माण होता है। ऊपर उठे हुए खंड को उत्खंड यानी कि हास्ट तथा नीचे धंसे हुए खंडों को द्रोणिका भ्रंश यानी कि ग्राबेन कहा जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए ये भी। आगे देख लेते हैं, तो यहाँ पे हम चित्र के माध्यम से देख सकते हैं, ये उत्खंड भ्रंश है जिसको हार्स्ट कहा जाता है और ये द्रोणिका है, ठीक है, जिसको ग्राबेन के नाम से हम जानते हैं। यूरोप की राइन घाटी तथा वोस्जेस पर्वत इस तरह के पर्वत तंत्र के उदाहरण है। आगे बात कर लेते हैं ज्वालामुखी पर्वतों के बारे में। तो जो ज्वालामुखी पर्वत होते हैं वो ज्वालामुखी क्रियाओं के फलस्वरूप बनते हैं। अफ्रीका का माउंट किलिमंजारो तथा जापान का फ्यूजियामा इस तरह के पर्वतों के उदाहरण हैं। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि माउंट किलिमंजारो कहाँ है और फ्यूजियामा कहाँ है, तो ये ध्यान में रखिएगा कि माउंट किलिमंजारो जो है वो अफ्रीका का तथा फ्यूजियामा जो है वो जापान में स्थित है। आगे देख लेते हैं, पर्वत बहुत लाभदायक होते हैं। पर्वत जल के संग्रहगार होते हैं। बहुत सी नदियों का स्रोत पर्वतों में स्थित हिमानियाँ होती है। जलाशयों के जल को लोगों तक पहुँचाया जाता है। पर्वतों के जल का उपयोग सिंचाई तथा पन बिजली के उत्पादन में भी किया जाता है। नदी घाटियाँ एवं वेदिकाएँ कृषि के लिए उपयुक्त होती है। पर्वतों में अलग अलग तरह की वनस्पतियाँ तथा जीव जंतु पाए जाते हैं। वनों से हमें ईंधन, चारा, आश्रय तथा दूसरे उत्पाद जैसे कि गोंद, रेजिन इत्यादि प्राप्त होते हैं। सैलानियों के लिए पर्वतीय भाग उपयुक्त स्थान है। वे पर्वतों की यात्रा उनकी प्राकृतिक सुंदरता को देखने के लिए करते हैं। तो यहाँ पे हमने ये जाना कि पर्वत हमारे लिए किस प्रकार से लाभदायक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमें बताया गया है ज्वालामुखी विस्फोट के कारण कि ज्वालामुखी पर्वतों का निर्माण किस प्रकार से होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इसको। फिर आगे हम जान लेते हैं पठार के बारे में। तो पठार जो है वो उठी हुई एवं सपाट भूमि होती है। यह आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है तथा इसका ऊपरी भाग मेज के समान सपाट होता है। तो जब हमने पर्वत के बारे में देखा था तो वो शंक्वाकार यानी कि कोन जो होता है उस टाइप का होता है। लेकिन बात करें अगर हम पठार के बारे में तो इसका जो सतह होता है वो मेज के समान सपाट होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो किसी पठार के एक या एक से अधिक किनारे होते हैं जिनके ढाल खड़े होते हैं और पठारों की ऊंचाई प्रायः कुछ सौ मीटर से लेकर कई हजार मीटर तक हो सकती है। पर्वतों की तरह पठार भी नए या पुराने हो सकते हैं। भारत में दक्कन पठार पुराने पठारों में से एक है। तो एग्जाम्स में कई बार दक्कन पठार से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो इसको ध्यान में रखिएगा। और क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि दक्कन का पठार कहाँ स्थित है, तो वो इंडिया में है। केन्या, तंजानिया तथा युगांडा का पूर्वी अफ्रीकी पठार एवं ऑस्ट्रेलिया का पश्चिमी पठार इस प्रकार के उदाहरण है। तिब्बत का पठार विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, जिसकी ऊंचाई मध्य समुद्र तल से 4000 से 6000 मीटर तक है। तो सी लेवल से इसकी हाइट बताई गई है आपको। आपको जो पठार में दो चीज़ें याद रखनी है वो है दक्कन का पठार और तिब्बत का पठार, तो इसको अच्छे से ध्यान में रखिएगा। आगे देख लेते हैं। पठार बहुत उपयोगी होते हैं क्योंकि उनमें खनिजों की प्रचुरता होती है। यही कारण है कि विश्व के बहुत से खनन क्षेत्र पठारी भागों में स्थित है। अफ्रीका का पठार सोना एवं हीरो के खनन के लिए प्रसिद्ध है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि अफ्रीका का जो पठार है वो सोना और हीरो के खनन के लिए प्रसिद्ध है। भारत में छोटा नागपुर के पठार में लोहा, कोयला तथा मैंगनीज के बहुत बड़े भंडार पाए जाते हैं। तो ये छोटा नागपुर जो है वो झारखंड में है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। आगे देख लेते हैं।
पठारी क्षेत्रों में बहुत से जलप्रपात हो सकते हैं क्योंकि यहाँ नदियाँ ऊंचाई से गिरती है। भारत में छोटा नागपुर पठार पर स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित हुंडरू जलप्रपात तथा कर्नाटक में जोग जलप्रपात इस प्रकार के जलप्रपातों के उदाहरण हैं। लावा पठार में काली मिट्टी की प्रचुरता होती है जो उपजाऊ है एवं खेती के लिए काफ़ी अच्छी होती है। कई पठारों में रमणीय स्थल होते हैं जो पर्यटकों को आकर्षित करते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ से ये पूछा जा सकता है आपका कि जोग जलप्रपात जो है वो कहाँ अवस्थित है, तो वो कर्नाटक में है। और छोटा नागपुर पठार पर स्वर्ण रेखा नदी पर हुंडरू जलप्रपात स्थित है, तो ये झारखंड में है। तो इन दोनों को याद रखिएगा, क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है आपसे। आगे देख लेते हैं मैदान के बारे में। तो मैदान जो है वो समतल भूमि के कुछ बड़े भाग होते हैं। वे सामान्यतः माध्य समुद्री तल से 200 मीटर से अधिक ऊंचे नहीं होते हैं। कुछ मैदान काफ़ी समतल होते हैं, कुछ उर्मिल तथा तारांगित हो सकते हैं। अधिकांश मैदान नदियों एवं उनकी सहायक नदियों के द्वारा बने होते हैं। नदियाँ पर्वतों के ढालों पर नीचे की ओर बहती है तथा उन्हें अपरदित कर देती है। वे अपरदित पदार्थों को अपने साथ आगे की ओर ले जाती है और अपने साथ ढोए जाने वाले पदार्थों जैसे कि बालू, पत्थर तथा स्लिट को वे घाटियों में निक्षेपित कर देती है। इन्हीं निक्षेपों से मैदान का निर्माण होता है। तो अभी हमने जाना कि मैदान का निर्माण किस प्रकार से होता है। आगे देखते हैं, सामान्यतः मैदान बहुत अधिक उपजाऊ होते हैं। यहाँ परिवहन यानी कि यातायात के साधनों का निर्माण करना आसान होता है, इसलिए ये विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग होते हैं। नदियों के द्वारा बनाए गए कुछ बड़े मैदान एशिया तथा उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं। एशिया में स्थित भारत में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र का मैदान तथा चीन में यांगत्से नदी का मैदान इसके प्रमुख उदाहरण है। मैदान मनुष्यों के रहने के लिए सबसे उपयोगी क्षेत्र होते हैं और यहाँ की जनसंख्या बहुत अधिक होती है क्योंकि मकानों के बनाने तथा खेती के लिए यहाँ समतल भूमि की प्रचुरता होती है। उपजाऊ मिट्टी के कारण यह भाग खेती के लिए काफ़ी उपयुक्त होता है। भारत में गंगा का मैदान देश में सबसे अधिक जनसंख्या वाला क्षेत्र है। तो देश में सबसे अधिक जनसंख्या वाला कौन सा क्षेत्र है ये भी ध्यान में रखिएगा। आगे देखेंगे तो यहाँ पे आप चित्र के माध्यम से देख सकते हो, मैदान को दर्शाया गया है यहाँ पर। स्थल रूप एवं लोगों के बारे में जान लेते हैं। तो स्थल रूपों की विविधता के अनुरूप ही मानव विभिन्न प्रकार से जीवन यापन करते हैं। पर्वतीय क्षेत्रों का जीवन कठिन होता है, मैदानी क्षेत्रों का जीवन पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में सरल होता है। मैदानों में फसलें उगाना, घर बनाना या सड़कें बनाना पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में अधिक आसान होता है। विभिन्न प्रकार के स्थल रूपों पर रहने वाले लोगों के रहन सहन के तरीकों में भी कुछ अंतर होता है। कभी-कभी प्राकृतिक आपदाएं जैसे कि भूकंप, ज्वालामुखी उद्गार, तूफान या बाढ़ बहुत विनाश कर देते हैं। इन आकस्मिक घटनाओं के बारे में जागरूकता पैदा करके हम इनसे आने वाली खतरों को कम कर सकते हैं। आगे देख लेते हैं।
तो यहाँ पे हमें कुछ चित्र दिए गए हैं। यहाँ पे हमें कहा गया है कि चित्र संख्या एक से लेकर दस तक को ध्यान से देखिए और प्रत्येक के लिए एक एक वाक्य लिखिए। वैसे तो ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, फिर भी इसको देख लेते हैं। फर्स्ट जो चित्र है यह एक रेगिस्तान का चित्र है जहाँ ऊँट को सामान ढोते हुए दिखाया गया है। सेकंड चित्र जो है उसमें एक समुद्री पुलिन यानी कि बीच को दर्शाया गया है और एक व्यक्ति वहाँ पर घूम रहा है। बात करें अगर हम तीसरे चित्र की तो यह केरल की सर्प नौका दौड़ की चित्र है और चौथा चित्र जो है यह एक पर्यटक स्थल है। आगे देखेंगे। पांचवें चित्र की अगर हम बात करें तो यह एक पहाड़ी क्षेत्र की बस्ती है। देख सकते हो यहाँ के मकान कुछ ऊंचे कुछ नीचे है। छठे चित्र में हम देखें तो औरतें जो है वो चाय बागान में चाय की पत्तियां तोड़ रही है। आगे देखते हैं। सातवां चित्र जो है उसमें ऐसा लग रहा है जैसे चाय बागान में स्थित चाय की कोई फैक्ट्री है। आठवें चित्र में राफ्टर राफ्टर जो होते हैं वो राफ्टिंग का आनंद ले रहे हैं। नौवें चित्र की अगर हम बात करें तो नौवें चित्र में पहाड़ी ढलान पर पशु चारण हो रहा है। और दसवां चित्र देख लेते हैं। दसवें चित्र में बर्फ से ढका हुआ क्षेत्र हमें दर्शाया गया है। अब इस चैप्टर के जो एक्सरसाइज है, जो अभ्यास वाले क्वेश्चंस हैं, उसको हम देखते चलते हैं ताकि हमारा रिवीजन हो जाए और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो हमारे एग्जाम के लिए ज़रूरी है वो छूट ना जाए, उनका भी हम रिवीजन कर पाएँ। तो क्वेश्चन वन में पूछा गया आपसे कि प्रमुख स्थल रूप कौन-कौन से हैं। तो जैसा कि अभी हम लोगों ने जाना कि प्रमुख स्थल रूप जो है वो है पर्वत, पठार और मैदान। सेकंड क्वेश्चन है आपका कि पर्वत एवं पठार में क्या अंतर है। तो पर्वत और पठार के बारे में अगर हम बात करें तो पर्वत का शिखर छोटा एवं आधार चौड़ा होता है, फॉर एग्जाम्पल हिमालय पर्वत। और पठार जो होता है उसका ऊपरी भाग मेज के समान सपाट तथा आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है। उदाहरण के तौर पर अगर हम देखें तो दक्कन का पठार। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका कि पर्वतों के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से हैं। तो पर्वतों के जो विभिन्न प्रकार हैं वो है वलित पर्वत, भ्रंशोत्थ पर्वत और ज्वालामुखी पर्वत। तो ये मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा गया है आपसे कि मनुष्य के लिए पर्वत किस प्रकार से उपयोगी है। तो जैसा कि अभी हमने पढ़ा कि मनुष्यों के लिए पर्वत जो है वो बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर हम देखें तो पर्वत जो है वो जल के संग्रहगार होते हैं। बहुत सी नदियों का स्रोत पर्वतों में स्थित हिमालय होती है। पर्वतों से प्राप्त जल से बिजली उत्पन्न की जाती है। पर्वतों से प्राप्त जल सिंचाई और पीने के लिए भी उपयोग में लाए जाते हैं। पर्वतों पर अलग-अलग प्रकार की वनस्पतियां तथा जीव जंतु होते हैं और इसके साथ ही पर्वत जो है वो पर्यटन का भी एक बहुत बड़ा केंद्र माना जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि मैदानों का निर्माण किस प्रकार से होता है।
तो नदियाँ और उनकी सहायक नदियाँ जो होती हैं वो मैदानों का निर्माण करती है। नदियाँ पर्वतों के ढालों पर नीचे की ओर बहती है और उन्हें अपरदित कर देती है और ये अपरदित पदार्थों को अपने साथ लेकर आगे की ओर जाती हैं और अपने साथ ढोए जाने वाले पदार्थों जैसे कि बालू, स्लेट को वो घाटियों में निक्षेपित करती है और इन्हीं निक्षेपणों से मैदान का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है आपका कि नदियों द्वारा निर्मित मैदान सघन जनसंख्या वाले होते हैं क्यों? तो मैदान जो है वो बहुत अधिक उपजाऊ होते हैं। यहाँ परिवहन के साधनों का निर्माण करना भी काफ़ी आसान होता है, इसलिए ये मैदान विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र होते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है आपका कि पर्वतों में जनसंख्या कम क्यों होती है? तो कठोर जलवायु यानी कि वहाँ की जो क्लाइमेट होती है उनके कारण पर्वतीय क्षेत्रों में बहुत कम लोग निवास करते हैं। पर्वतों का धरातल जो होता है वो खड़ी ढाल वाला होता है तथा कृषि योग्य भूमि की भी वहाँ पे बहुत कमी होती है, वहाँ कृषि योग्य भूमि होती ही नहीं है लगभग। इसके कारण वहाँ पे पर्वतों पे लोग कम निवास करते हैं और पर्वतों की जनसंख्या जो है वो कम होती है। आगे देख लेते हैं, सही उत्तर चिन्हित करें। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पर्वत पठारों से भिन्न होते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है ऊंचाई में, सेकंड ढाल में, थर्ड अभिमुखता में। तो पर्वत पठारों से किस प्रकार भिन्न होते हैं? इसका हो जाएगा ऑप्शन वन, ऊंचाई में भिन्न होते हैं। सेकंड है कि हिमानी कहाँ पाई जाती है? फर्स्ट है पर्वतों में, सेकंड मैदानों में, थर्ड पठारों में। तो हिमानियाँ जो है वो पर्वतों में पाई जाती है, क इसका सही हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है आपका कि दक्कन पठार कहाँ स्थित है? फर्स्ट ऑप्शन है Kenya, second Australia, third Bharat. तो अभी हमने देखा था कि दक्कन का पठार जो है वो भारत में अवस्थित है, ऑप्शन ग हमारा सही होगा। यांगत्से नदी कहाँ बहती है? फर्स्ट ऑप्शन है दक्षिण अमेरिका, सेकंड ऑस्ट्रेलिया, थर्ड चीन। तो यांगत्से नदी जो है वो चीन में बहती है, ऑप्शन ग हमारा सही होगा। पांचवा क्वेश्चन है आपका कि यूरोप की एक महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला कौन सी है? फर्स्ट ऑप्शन है Andes, second Alps and third option है रॉकीज। तो यूरोप की महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला, तो इसके बारे में अभी हमने पढ़ा है, वो है आल्प्स, यानी कि ऑप्शन ख हमारा सही होगा। फिर यहाँ पे खाली स्थानों को भरना है। फर्स्ट क्वेश्चन है कि समतल भूमि वाले विस्तृत क्षेत्र को डैश कहते हैं। तो समतल भूमि वाले विस्तृत क्षेत्र जो होते हैं उसको हम मैदान कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन है कि हिमालय एवं आल्प्स डैश पर्वतों के उदाहरण है, तो ये युवा वालित पर्वत के उदाहरण है, तो यहाँ पे युवा वालित आ जाएगा। फिर थर्ड क्वेश्चन है कि डैश क्षेत्रों में खनिजों की प्रचुरता होती है।
तो पठारी क्षेत्र जो होते हैं, पठार वाले जो क्षेत्र होते हैं उनमें खनिजों की प्रचुरता होती है, तो यहाँ पे पठार होगा। फिर फोर्थ क्वेश्चन की बात करें तो डैश पर्वतों का एक क्रम है। तो श्रृंखला जो होता है, श्रृंखला जो होता है, श्रृंखला में अभी हमने देखा था कि पर्वतों की श्रृंखला होती है, तो वो श्रृंखला पर्वतों का एक क्रम होता है। पांचवा क्वेश्चन है आपका कि डैश क्षेत्र कृषि के लिए सबसे अधिक उत्पादक क्षेत्र होते हैं। तो मैदानी क्षेत्र जो होते हैं वो कृषि के लिए बहुत अधिक उत्पादक क्षेत्र होते हैं। तो बस ये चैप्टर हमारा यहाँ पे फिनिश होता है। आपको ये वीडियो कैसी लगी लाइक कमेंट के थ्रू जरूर बताइएगा और शेयर भी जरूर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। मिलते हैं हमारे नए वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।